आप अपने बचे हुए समय का अच्छी तरह से यूटिराइजेशन कर पा रहे होंगे सिस्टेमेटिक वे में अपनी तैयारी करते रहे हैं कुल मिलाके आपके पास अराउंड 20 डेज बचे हैं अभी एक्जाम के लिए और इस 20 दिनों में आप अपना जितना बेस्ट दे सकते हैं उतना अच्छा रहेगा ज्यादा लोड मत लीजे थोड़ा सिस्टेमेटिक चलिए अगा तो बहुत ही आसान से स्लेबर से हैं और एक्जाम भी काफी आसान है आप आराम से क्रैप कर सकते हैं तो आज यह वीडियो और कुछ भी अगर आपको डाउट होता है भी भी अगर एक्जामनेशन से पहले आपके पास वक्त है कोई भी क्लरिफिकेशन कोई भी डाउट कुछ भी रह जाता है तो आप मेरी वीडियो के नीचे कमेंट में छोड़ दीजिए कोई भी कमेंट आपका जो कोशियन डाउट है कमेंट लिखकर छोड़ दीजिए मैं आपको हर कमेंट का रिपलाई करती हूँ और अगर रिपलाई ना कर पाऊं तो मैं उसको पढ़ती हूँ पढ़ने के बाद अगर मुझे लगता है तो उसके ऊपर मैं आपको सपरेट वी वीडियो है PGT Chemistry का syllabus मैंने देखा यह requested वीडियो है कई सारे स्टूरेंट्स ने कमेंट में डाला था उन्हें PGT Chemistry तो मुझे यहाँ पर यह PGT Chemistry का syllabus डिसकस करने में खुशी होगी लेकिन फिर भी अदर भी अगर कोई डाउट होता है तो आप कमेंट में डालिए और मैं कोशिश करूंगी उस कमेंट को पूरा करने की तो जितना भी समय लगेगा लेकिन आपको आपकी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे तो एक्जामनेशन म एक दो मॉक टेस्ट डूंगी जो आपको क्या करना है मैं उसको वहां पर आंसर नहीं होंगे सिर्क कोश्चन आएंगे जिससे कि आपका क्या होगा रिवीजन होगा आपको क्या करना है कि जो कोश्चन चलेंगे मैं उसको एक्स्प्लेन करूंगी और आपको क्या करना है आं सभी के लिए TGT और PGT सभी के लिए तो आप किसी भी सब्जेक्ट के लिए अपलाई कर रहा है तो आपका पार्ट ए तो आपका क्लियर होना ही चीए तो आप पेपर ए क्योंकि यह कॉमन पेपर है तो यहां पर यह पेपर जो है मैं आपको दो-तीन सेट इसके करवाऊंगी ज इसके रिफरेंस बुक्स की बात करूंगी वैसे देखा जाए तो केमिस्ट्र का डीटेल स्लेबस आर्मी पब्लिक स्कूल कभी डिस्क्लोज अब तक उन्होंने नहीं किया है बट यहां पर मैं आपको जो बताऊंगी यह वहां पर जो आप कोशन पेपर अगर बाई करते है तो उसके साथ ही आपको एक छोटी सी गाइडलाइन आती है वो मैं आपको दिखाती हूँ तो यह जो आप देख पा रहे हो यही आप इसको स्लेबस मान सकते हो और या फिर इसको अपना जो भी आप समझ सकते हो इससे क्योंकि इन्होंने अपने एक एक टॉपिक वाई स्ले स्ले में कार्यूने को स्लेबस के डार देख को सब्सक्राइडल्ूर तो या तो आप , या पिजिटी आफिश टीक्रव स्लेग्याय के लिए लिए उन्हाइड़ जाए प्लाई कर रहा है तो आपको इंखर में नी च्लीना और वह एक उनी 一रे बिक आपने पंस आपदे है यह chemistry का स्लीबस होगा chemistry का जो part होगा उसमें क्या होगा आपकी knowledge का test रहेगा बहुत ही मैं यह नहीं कहूंगी difficult question रहेगा लेकिन हाँ एक knowledge based रहेगा कि आपको simple और अगर level की बात करूँ तो आपका 12 तक के level का question रहेगा तो knowledge level क्या होगा यहाँ पर minimum knowledge है chemistry का PG level PGT के लिए जो है न होना चाहिए level of TGT के लिए mastery and clarity of basic concepts all the topics up to plus two level तो इसके लिए आपको क्या करना है NCRT books और CBSE syllabus जो है आपको उसी से syllabus जो question होगे आएंगे क्योंकि knowledge level में test आपकी जो होगी तो आपको यह जैसे PGT का जो तो PGT वालों को teaching करनी होती है 11th और 12th को 11th और 12th level के आपकी knowledge होनी चाहिए PGT के लिए अगर आप apply कर रहे हैं और अगर आप कर सको तो part 1 यानि graduation का जो part 1 का जो यह होता है first year का वो आप कर पाऊ cover तो बहुत ही अच्छा होगा और otherwise क्या है NCRT के books हैं जो chemistry के वो आप कर लो तो बहुत अच्छा रहेगा 11th और 12th की और जो TGT है TGTs को क्या करना है यहाँ पर उनको TGTs के लिए 10th तक का अच्छे से होना चाहिए थोड़ा plus 2 level भी कर लिए तो और भी अच्छा रहेगा आगे जो questions जो होंगे वो understanding आपकी क्या होगी तो आपको क्या होना चाहिए अच्छी understanding होनी चाहिए concept की chemistry की जिसने भी concept उनके जो है ना understanding अच्छी होनी चाहिए up to secondary level तो जो PG teachers है या फिर PG teachers है उनके लिए और graduate level और ऐसे वहार secondary level तक की knowledge आपको होनी चाहिए chemistry की और यहाँ पर आपको analyze करने का जो है ना यह आपका यह होना चाहिए आप एबल होनी चाहिए कि आप analyze कर पाओ कि आप जो question, post और select आपको जो most relevant answer है options में से क्योंकि ए examination limited time का होता है आपके total 90 questions होंगे chemistry से 90 questions में आपको time limit के अंदर उन सारे questions को answer करना है अब यहाँ पर क्या होगा देखो awareness क्या है तो awareness के category में आपको aware होना चाहिए जो latest development हुए है in the relevant subject and teaching tools to make teaching and learning effective तो जो भी chemistry में कुछ भी नया हुआ है तो ऐसा नहीं है कि सरफ आपने 12 तक का पढ़ लिया तो वहीं से question आएंगे कुछ 10 to 20% question होंगे जो current आपका भी chemistry में कुछ नया हुआ है कोई award मिले है या फिर कुछ नहीं discovery हुई है उन सबसे भी question होगा जिससे कि आपके knowledge जो है उसकी awareness कितनी है आपकी उसको check करने के लिए अपर मैं बता दूँगी structure of the paper तो paper का जो structure होगा तो पहला होगा knowledge based question होगे 25% के 25% question जो होगे यानि कि 90 marks के question में 25% जो question होगे वो होगे knowledge based secondly understanding based होगे understanding यानि आपके समझ पर आथारित सवाल 20% होगे application based यानि जो आप जिसका application कर सकते हो अपने classroom में, अपने life में अपने कहीं भी तो उसके 30% question होगे skill based जो है ना 25% होगे अगर detailed syllabus की बात करूँगी तो यहाँ पर detailed syllabus जो है आपका कुछ इस तरह से रहेगा कि inorganic chemistry है उससे आपके रहेंगे 30% सवाल chemistry के जो तीन पार्ट होते inorganic, organic और physical तो inorganic से 30% physical से 30% और 40% जो है question रहेंगे organic chemistry से तो यही आपका detail से बस यह इतना ही clear करते इससे ज़्यादा वो detail नहीं बताते इसलिए बस आपको तो आपको खुद से यह analyze करना है और select करना है कि क्या और हाँ previous year के question मैंने आपको करवाए हुए है हाँ अगर कुछ और question भी करना चाहते है मैंने कुछ सालों के तो करवाए है और जो नहीं करवाए है अगर आप आपको चाहिए तो आप बता सकते हो तो मैं उसको भी करवा दूंगी कुछ previous और भी questions जिससे कि आपको अंदाजा हो जाएगा कि question का जो level होता है किस type के question होते है और inorganic में से किस तरह के सवाल आते हैं organic से किस तरह के question आते है जो 40% question होते हैं और physical से जो question आते है 30% के वो कैसे होते हैं अब आगे बात कर लेते है reference books की reference books अगर आप इसके प्रिप्यर करो PGT chemistry के लिए या फिर TGT के लिए first of all आपके NCRT textbook आपके पास होनी चाहिए class 11th और 12th की अगर यह book नहीं है तो कोई दिकत की बात नहीं आप इसके PDF डाउनलोड कर सकते हो NCRT की easily available है और अगर आप थोड़ा सा अच्छे से तयारी करना और आप पहले से पढ़ रहे हैं तो आप उसको थोरो कीजिए उसी से continue कीजिए आप और फिनार की organic chemistry की book आती है वह कर सकते हो और कपूर की physical chemistry वह book ले सकते हो अगर अच्छे से prepare करना चाहते हो उसके लिए तो तो यह थे reference books जो इनकी website पर ही available है और जो अगर आप buy करोगे question paper तो उसके साथ ही आपको मिलेगा मैंने आपको यूँ ही दे दिया buy करने की कुछ जरूरत नहीं है इसको हाँ कुछ question paper अगर आपको और करने चाहते हो अपने division के लिए तो जरूर comment करना मैं आपको और कुछ पेवे से question paper करवा दूँगी जिससे आपकी understanding और भी अच्छी हो जाएगी और हमाग कमेंट करते रहे हैं जिससे कि आपके doubts हो वो भी clear हो जा और मुझे भी समझ आता रहे कि आपके मन में अभी तक कुछ बही अगर clarification है और मुझे आगे क्या करना है वो मुझे भी एक direction मिल जाता है जल्दी मिलते हूँ नए वीडियो में till then stay safe, stay connected thanks for watching